Hello students, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज हम लेने जा रहे हैं Spoken English में और भी नए सेंटेंसेस, थोड़े डिफरेंट टाइप के, ताकि आपके लिए वो काम आए और बोलने में भी सरलता हो, उसको लेकर के आज हम पढ़ेंगे। आप बहुत अच्छे तरीके से जुड़े रहते हैं और साथ ही साथ रेस्पॉन्स तो बढ़िया है ही, लाइक शेयर भी आप करते हैं, बहुत ही अच्छी बात है। आपके द्वारा जो भी काफ़ी कुछ सीखा गया है, दावे से कहता हूं कि आपके लिए लाइफ टाइम तो काम आएगा ही, क्योंकि आदमी ज़िंदगी भर सीखता है, सीखना भी चाहिए। इसलिए न केवल कंपटीशन में बल्कि स्पीकिंग में आपको परफेक्ट बनाने का काम apex classes edutech ने जो शुरू किया है उसको हम पूर्ण रूप से पूरा करेंगे, निभाएंगे। देखिए, Spoken English में आगे हम आज लेते हैं सेंटेंसेस जिसके अंतर्गत देखिए, तुमने मुझे अपना फोटो नहीं दिखाया। अपने मित्र के साथ में बातचीत करते हुए कई बार इस टाइप से फोटो वगैरह, अच्छा मित्र में फोटो क्या होता है कि फ़ोटो कभी कभार आपकी जैसे सगाई हो गई हो और तो उस समय लड़का चाहता है कि उसकी होने वाली जो मंगेतर है उस उसका फ़ोटो कैसा है वो भी देखना चाहता है, लड़की भी फ़ोटो देखना चाहती है। आजकल तो क्या है कि काफ़ी मॉडर्न ज़माना है, तो फ़ोटो तो you have not shown me your photograph, तो उसमें इस टाइप से भी कभी कभार ये चीज़ें होती है, तो उस फोटो की भी बात आपस में पूछें तो भी कह सकते हैं कि तुमने मुझे अपना फ़ोटो नहीं दिखाया है। You have not shown me your photograph, you have not shown me your photograph. जरा ये सामान मेरे होटल में पहुंचा दीजिए। जैसे आप जाते हैं तो मान लीजिए वहाँ पर वेटर वगैरह हो या और भी कोई हो, please deliver the goods at my hotel. Hotel इसको जैसे हम इसको बोलते हैं ना, इसको अंग्रेज बोलेगा होटल होटल, हम इसको होटल कहते हैं, होटल, जबकि वो होटल ऐसे बोलते हैं। और जब बात आती है तो इसको लेकर के होटल, हालांकि आर्टिकल की बात आए तो इसमें एन आर्टिकल यूज़ इतना करते नहीं, कहीं भी कभी कभार ऐसा पूछा भी गया है और वहाँ पर यदि अ और एन दोनों दे दिया है, हालांकि देंगे नहीं, क्योंकि जब भी एक इसको होटल अंग्रेज होटल बोलेगा, हम बोलते हैं होटल, अंग्रेज बोलेगा होटल, इस टाइप से। Please deliver the goods at my hotel.
मुझे चश्मा बदलवाना है। I have to get my spectacles changed. चश्मा, स्पेक्टिकल, स्पेक्टिकल जो होता है चश्मा, गॉगल्स वगैरह भी बोलते हैं आप, ठीक है, इस टाइप से। I have to get my spectacles change, मुझे चश्मा बदलवाना है। मुझे एक और कंबल चाहिए, सर्दी का मौसम है, फ्रेंड क्या चले गए और भी, या फिर होटल में कई बार एग्जाम देने, ऐसी स्थिति में वहाँ पर आपने आई नीड अनदर ब्लैंकेट, ठीक है, मुझे एक और कंबल चाहिए क्योंकि सर्दी ज़्यादा पड़ रही है, उस हिसाब से। तो इस टाइप से भी आप आपस में चर्चा करते हैं तो उसको कैसे बोलना है उसको आप बोलें बहुत ही बढ़िया तरीके से। जितने सेंटेंस सीखेंगे उतना ही स्पीकिंग बढ़ेगी आपकी और फिर आप बहुत ही फ्रैंकली आगे बढ़ेंगे। मेरी घड़ी बनने गई है, कहने का अर्थ उसको रिपेयरिंग, बनने गई मतलब ठीक कराने। My watch has been sent for repairs, my watch has been sent for repairs, यानी मेरी जो घड़ी है बनने गई, कहने का अर्थ उसकी रिपेयरिंग के लिए दिया गया है, भेजा गया है। मुझे चावल, दाल और करी चाहिए। करी मतलब जो कढ़ी होती है ना, करी बोला जाएगा उसको, कढ़ी हम जो बोलते हैं। चावल राइस हो गई, दाल जो पल्सेज भी आती है, I want rice, pulses and curry. इसके अनुसार और भी जो भी है आपके वहाँ पर भोजन जो भी बना है तो उसमें आप क्या क्या चाहिए उसको लेकर के, या फिर आप जब होटल पर खाना खा रहे हैं ऐसी स्थिति में वहाँ पर वेटर को भी बोल सकते हैं कि I want rice, pulses and curry. ऐसी स्थिति में वो उस हिसाब से आपके लिए प्लेट वगैरह लेकर के आएगा, ठीक है। तो ये इसकी बात हुई, इसको लेकर के आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट में देखिए, मैं एक दर्जन सिगार और दो दर्जन सिगरेट चाहता हूँ। हालांकि ये चीज़ें अच्छी नहीं है, यूँ ही सेंटेंसेज आदि के तौर पे देखा जाए। वैसे नशा नाश का द्वार, नशा बिल्कुल नहीं करना है। ये आपको इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, apex classes edutech चैनल है, इसके माध्यम से, इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप सभी से निवेदन करना चाहूँगा कि नशा जो है आप बिल्कुल न करें, और क्योंकि उससे काफ़ी कुछ नुकसान होता है, इसलिए कह रहा हूँ मैं, इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि स्वयं नशा नहीं करता, इसलिए मुझे कहने का हक है। यदि मैं करता तो मुझे कहने का हक नहीं होता, ठीक है। I want one dozen cigars and two dozen cigarettes, इस टाइप से। मुझसे शीशा टूट गया, the mirror was broken by me, the mirror was broken by me. कांच टूट गया और कोई चीज़ ऐसी स्थिति में तो कैसे बोलेंगे, ठीक है। The mirror was broken by me, mirror तो दर्पण हो गया, और कोई ग्लास टूट गया आपके हाथ से, आपके कोई और कोई बर्तन जो होता है, अर्दन पॉट कोई होता है, मिट्टी का जो बर्तन है वो टूट गया, उसको लेकर के तो कैसे आप बोलना है, तो उसको लेकर के हमने यहाँ सेंटेंसेज लाए। कुछ ठंडा लीजिए, सर्दी है वैसे तो, प्लीज़ हैव समथिंग कोल्ड, गर्मी का मौसम हो, प्लीज़ हैव समथिंग कोल्ड, इस टाइप से उस समय आप बोल सकते हैं। सर्दी में तो ठंडा थोड़ा गड़बड़ हो जाती है।
Please have something cold. मैंने तुम्हारी किताब नहीं देखी, I haven't seen your book. अपने मित्र से बात में कभी कभी बुक इधर उधर हो गई, दूसरा पूछ रहा है तो आपने जवाब दिया I haven't seen your book, मैंने तो आपकी किताब देखी नहीं। ठीक है, इस टाइप से आगे बढ़े। ये बक्सा बड़ा भारी है, ये बक्सा नॉर्मल है, बक्सा हो, this box is very heavy, this bag is very heavy, this trunk is very heavy, जो भी उस समय आपके पास में जो भी सामान है उसको यदि वो भारी है, बैग है, कोई बक्सा है किसी प्रकार से, और इस प्रकार से कोई बॉक्स वगैरह और भी कोई चीज़ है तो वो उसमें यदि हैवी है तो उसको लेकर this box is very heavy, ये बक्सा बड़ा भारी है। इन सब चीज़ों को ले आओ, ब्रिंग या फिर get all these things, bring all these things या फिर get all these things, bring all these things और गेट ऑल these things, इस टाइप से आप बोलेंगे तो उस प्रकार से आपके ये, अ, सेंटेंस है वो, अ, बढ़िया तरीके से आप बोल सकते हैं, बनेंगे अच्छे। और साथ ही साथ आपस में आप चर्चा करते रहें। काफ़ी है वो मैंने देखा है कि, अ, आपस में आप, अ, जो व्यक्तिगत चर्चा करने लग जाते हैं कभी, वैसा नहीं करना है आपको। तो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा कीजिए कि रिप्लाई कीजिए, जैसे यहाँ पे हिंदी में लिखा हो तो आप अपनी तरफ से टाइप कीजिए तुरंत कि इसका क्या बनेगा। ठीक है, मैं बिल्कुल आपके नाम वगैरह भी बोलूँगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। इन चीज़ों को बांध दो, पैक these things और आर्टिकल्स, पैक these things या फिर pack these articles, pack these things या फिर पैक these articles. अपना बिस्तर बंद उठा लीजिए, please carry your hold all, please carry your hold all. अपना बिस्तर बंद उठा दीजिए या फिर इन चीज़ों को बांध दीजिए, pack these things, pack these articles. ठीक है, इस टाइप से ये सेंटेंसेस बनेंगे और उसको लेकर के किस टाइप से आप पढ़ें। वह अपना सब सामान लेकर घर से चला गया। He left his house with bag and baggage. सब सामान, बैग एंड बैगेज जो भी है, जो भी सामान पूरा, तो he left his house with bag and baggage, वह अपना सब सामान लेकर घर से चला गया। सामान कम लेकर चलें। जब भी आप विजिट करते हैं, ट्रेवल करते हैं कहीं पर, यू शुड ट्रेवल लाइट। ध्यान दो, बहुत ही सामान्य सेंटेंस है, ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है इसको हमारे को बोलने की, तो यू शुड ट्रेवल लाइट। तो इसमें इसका अर्थ हो गया सामान कम लेकर चलें, उससे क्या है, आ-, आसानी रहती है, नहीं तो ज़्यादा बाहर पास में होता ना तो काफ़ी प्रॉब्लम आती है। ठीक है, यू शुड ट्रेवल लाइट।
उसको सुंदर चीज़ों से बहुत लगाव है। He is fond of beautiful things, he is fond of beautiful things, she is fond of beautiful things. और आप तो ब्यूटीफुल थिंग्स से तो आप भी है, वो कोई भी चीज़ सुंदर है तो वो आपको भी काफ़ी अट्रैक्ट करती है, आकर्षित करती है, करती है कि नहीं? सही बात है या मैं ऐसे कह रहा हूँ? बिल्कुल बताएं। He is fond of beautiful things. उस पर खून का इल्जाम लगाया गया। He was accused of murder, he was accused of murder, accused of ऐसे बोला जाता है, एक्यूज्ड ऑफ, ठीक है। इसका प्रयोग वैसे हमने प्रेपोजिशन पढ़े थे उसके अंदर आपको बताया भी है। He was accused of murder, इस टाइप से ये बोला जाएगा। और <coughs> इसको लेकर के आप अच्छे तरीके से इसको याद करें। वह दो दिन जेल में रहा। He was in the police lockup for two days, he was in the police lockup for two days. उसने इस घटना की रिपोर्ट पुलिस को दी। He reported this incident to the police. हालांकि ये मैटर ऐसे नहीं हो तो ही अच्छे हैं। और मान लीजिए किसी के बारे में हमारे को ऐसी अभिव्यक्ति देनी होती है, चर्चा करनी होती है तो बात नहीं तो ऐसे मामलों से जितने आपराधिक मामले हैं उनसे दूर रहें उतना ही अच्छा है। ऐसे सेंटेंस तो केवल आपके मान लीजिए एक ऐसी स्थिति कोई हो गई है तो ऐसी स्थिति में कि he was in the police lockup for two days और he reported this incident to the police. अपराधी बरी कर दिया गया, अपराधी को बरी, अब अपराधी बरी, accused was acquitted, accused was acquitted, तो ऐसी स्थिति में इस टाइप से सेंटेंस बोला जाएगा। वह फरार हो गया, ही एब्सकॉन्डेड, ही एब्सकॉन्डेड फरार हो गया, फरार होना एब्सकॉन्डेड होता है ना, इस टाइप से, तो उसके लिए सेंटेंस बना। वह जमानत पर छोड़ दिया गया है। He was released on bail, bail होती है जमानत, he was released on bail. शहर में बदअमनी फैली हुई है। Lawlessness prevails in the city, lawlessness prevails in the city. वैसे चारों तरफ बदअमनी नहीं, अमन चैन होना चाहिए, बिल्कुल चारों तरफ शांति होनी चाहिए, ये हमेशा। इसमें देखिए किस प्रकार से दोनों सेंटेंस बने, ठीक है। कम्युनल हार्मनी रहे। तुमने गैर कानूनी काम किया है, your act is illegal. Illegal होता है गैर कानूनी, अवैध, एक प्रकार से गैर कानूनी अवैध जो, your act is illegal, illegal way वैसे फॉलो नहीं करनी चाहिए। इंसाफ का यही तकाजा था, justice demanded it, justice demanded it, इस टाइप से ये बनेगा, जस्टिस डिमांडेड इट, इंसाफ का यही तकाजा था, या फिर तुमने गैर कानूनी काम किया, योर एक्ट इज इलीगल, इस टाइप से हम बोल सकते हैं। आगे देखिए किस टाइप से, थोड़ा सा इसको बीच में लेता हूं मैं।
देखिए, आप मेरे गवाह हैं। You are my witness, you are my witness, witness हो गया गवाह। You are my witness, आप मेरे गवाह हैं। ये कानून के खिलाफ है। This is against the law, this is against the law. तो उसमें आप मान लीजिए कोई भी ऐसा काम कोई कर रहा है तो उसके लिए बोलिए this is against the law, you are my witness, कोई गवाह है उसको लेकर के इस टाइप से सेंटेंस बोला जाएगा। वह बिल्कुल बेगुनाह है, बेगुनाह, he is innocent, he is innocent, वह बेगुनाह है, ठीक है, उसके लिए इस टाइप से बनेगा। आप ही इंसाफ करें, it is for you to justice जज, it is for you to जज, आप ही इंसाफ करें। कभी कभार ऐसे आप किसी को कहते भी हैं तो उसमें आप बोलें it is for you to जज, इस टाइप से आप इंसाफ करें। ये सब नकली दस्तावेज हैं। These, these are all false document, these are all false documents, ये सब नकली दस्तावेज है। उसने मेरे विरुद्ध केस किया, he filed a suit against me, he filed a suit against me, इस टाइप से ये सेंटेंस बना। आगे बढ़े, वकीलों ने गवाहों से प्रश्न किए। The lawyers cross examine the witnesses. इससे हमने ये जो सेंटेंसेस शामिल किए हैं जिसमें लॉ से, लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड, उसका कारण है कि आपके एलडीसी का जो एग्ज़ाम होता है अभी जो होने भी वाला है, फॉर्म भरे गए हैं, तो उसमें क्या है कि इससे रिलेटेड काफ़ी इस टाइप के प्रश्न पूछते हैं, इसलिए उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो यहाँ पर आपको दो फायदे हो रहे हैं, एक तो ये कि स्पीकिंग भी प्लस साथ में आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, कंपटीशन से रिलेटेड, उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे सेंटेंस मिल रहे हैं और इसमें शब्द मिल रहे हैं जिससे आपको फ़ायदा होगा। आजकल मुकदमेबाजी बढ़ गई है। Nowadays litigation is on the increase, nowadays litigation is on the increase. आजकल मुकदमेबाजी बढ़ गई है, यानी लोगों में सद्भावना जो है वो थोड़ी कम होती जा रही है, जो कि अच्छी बात नहीं है। हमेशा आपसी प्रेम बना रहना चाहिए, आपसी प्रेम जो है वो हमेशा अच्छी बात होती है। जिसमें लॉयर्स वकील जो होते हैं, विटनेस जो गवाह होते हैं, और मुकदमेबाजी जो लिटिगेशन है, इंक्रीज यानी बढ़ जाना, नाउ डेज आजकल, इस टाइप से आपके लिए अच्छे अच्छे शब्द। पुलिस इस विषय में छानबीन कर रही है। The police is investigating the matter, the police is investigating the matter, police इस, इस विषय में छानबीन कर रही है। मैंने उसके विरुद्ध क्रिमिनल केस कर दिया। I have filed a criminal case against him, I have filed a criminal case against him, इस टाइप से ये सेंटेंस बना हिंदी में ये और फिर इंग्लिश में आपकी सुविधा के लिए दोनों, ताकि आपको बोलने में किस प्रकार से आसानी रहती है उसको लेकर के हमने ये कार्य बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से आपके लिए हम हमेशा लेके आए हैं और आगे भी बहुत ही इजी वे से जो कंपटीशन में भी काम आए और साथ ही साथ स्पीकिंग में भी।
मजिस्ट्रेट ने अपराधी पर अपराध लगा दिया। मजिस्ट्रेट ने अपराधी पर अपराध लगा दिया। The magistrate convicted the accused. Magistrate convicted the accused. अंत में अभियुक्त और अभियोग करने वाले ने समझौता कर लिया। At last the plaintiff and the defendant reached a compromise. Compromise होता है समझौता, आपस में समझौता जो करते हैं वो कंप्रोमाइज कहलाता है। कई बार हम बोलते भी है कंप्रोमाइज करना, उसको लेकर के, ठीक है। तो इसमें मजिस्ट्रेट ने अपराधी पर अपराध लगा दिया, मजिस्ट्रेट कन्विक्टेड द अक्यूज। अंत में अभियुक्त और अभियोग करने वाले ने समझौता कर लिया। At last the plaintiff and the defendant reached a compromise. उसको मृत्युदंड दिया, ठीक है। कभी कभार आते हैं राष्ट्रपति के पास दया याचिका जाती है उस प्रकार से भी, लेकिन he got a death sentence. अब सेंटेंस जो आप सोचते हैं तो सेंटेंस का अर्थ वाक्य, आप ये सोचते हैं सेंटेंस का अर्थ जो डेथ सेंटेंस होता है मृत्युदंड, सेंटेंस का अर्थ जेल भेजना भी होता है जो, तो he got a death sentence मृत्युदंड, उसको मृत्युदंड मिला, he got a death sentence. Jury ने अभियुक्त के पक्ष में निर्णय दिया। ज्यूरी जो जज आदि होता है, the jury gave its verdict, verdict आता है निर्णय, in favour of the accused. Verdict शब्द का प्रयोग कई बार होता है, न्यूज आप पढ़ेंगे तो उसमें आप देखना हमेशा, क्योंकि कई बार कहते थे कि बीच में कह रहे थे कि अयोध्या का वर्डिक्ट आने वाला है, उसको लेकर के वर्डिक्ट निर्णय, जो भी अदालती निर्णय होते हैं उसको लेकर के, तो the jury gave its verdict in favour of the accused, इस प्रकार से सेंटेंस बना। समझ में आ रहा है ना सब? बिल्कुल यस, बताइए फटाफट लिखिए। आगे बढ़ते हैं हम। खूनी को फांसी मिल चुकी है, the murderer has been hanged. खून करेगा तो गड़बड़ ऐसे ही होगा उसके लिए, तो उसमें सेंटेंस बनेगा the murderer has been hanged, उसको फांसी मिल चुकी है। कानून न जानना कोई बहाना नहीं, ठीक है ना। Ignorance of law is no excuse, ignorance of law is no excuse. यदि कोई कहे कि नहीं मुझे तो पता ही नहीं गाड़ी कैसे चलानी है, स्पीड वगैरह और एक्सीडेंट कर दे, तो इसका अर्थ ये नहीं कि भाई ignorance of law is no excuse. कानून न जाना कोई बहाना नहीं, ऐसे कोई बहाना नहीं चलता। रूल रेगुलेशंस जो भी है वो तो आपको फॉलो करने ही चाहिए सबको, हम एक जिम्मेदार नागरिक हैं इसलिए। आगे देखिए, इसको इधर लेते हैं, देखो इसमें देखिए, जज ने चोर को सजा दी, ठीक है, द जज पनिश्ड द थीफ, ठीक है, जज पनिश्ड द थीफ। मुकदमे का क्या फैसला हुआ? What was the judgment in the case, what was the judgment in the case, what was the judgment in the case, यानी जो मुकदमा था उसका क्या फैसला हुआ। इस प्रकार से दोनों सेंटेंस बनी इसमें। जज ने चोर को सजा दी, द जज पनिश्ड द थीफ, मुकदमे का क्या फैसला हुआ, what was the judgment in the case.
वह चश्मदीद गवाह है, ठीक है ना। चश्मदीद होता ना, चश्मदीद किसको कहते हैं? आई विटनेस जो होता है, he is an eye witness, he is an eye witness, वह चश्मदीद गवाह है। वह कानून का मानने वाला है, बिल्कुल अच्छी बात है। He is law abiding man, हमेशा लॉ अबाइडिंग, कानून का पालन करना चाहिए उसके लिए। तो इस टाइप से बोलो he is a law abiding, he is law abiding man. आगे देखिए, इंसाफ में देर का मतलब अंधेर है। इंसाफ में देर का बिल्कुल, God sees the truth but waits, हम कहते हैं ना कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। God sees the truth but waits, भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है, ये हमेशा ध्यान रखिए इसको लेकर। तो उसके लिए लाइन बनेगी, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, इसके लिए लाइन बनेगी God sees the truth but waits. Justice delayed is justice denied, लेकिन इंसाफ में देर, न्याय में देर, इसका मतलब फिर वो अंधेर। Justice delayed is justice denied. सफाई के वकील ने बहुत बढ़िया पैरवी की। द डिफेंस, सफाई में, सफाई में वकील ने जब, यानी जब बोलते the defence counsel argued the case well, the defence counsel argued the case well, कि वकील जो था उसने बहुत बढ़िया जो पक्षकार के पक्ष में इस प्रकार से काफ़ी वकालत की, पैरवी की। मैंने रंगीन टेलीविज़न खरीदा है। I have bought a colour television, I have bought a colour television. Colour television आपको अच्छा लगता है आजकल। आपका टीवी चल रहा है, your TV is on, your TV is on. तो उसमें ये तो सामान्य बातें घर पर होती है, उसको लेकर के मित्र आया, आप मित्र के यहाँ गई, आपने बोला योर टीवी इज़ ऑन, आपका टीवी चल रहा है। अच्छी तरीके से इसको फॉलो कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे सेंटेंस जो कंपटीशन रिलेटेड है वो भी लेके आए हैं हम, और आगे भी लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.